दोस्तों, बॉलिवुड फिल्मों को रोमांचक और चटपटा और मज़िदार बनाने के लिए जितनी एहमियत इन फिल्मों के यंग कलाकार रखते हैं, उतना ही एहम रोल इन फिल्मों में नज़राने वाले नन्हिमुने बाल कलाकारों का भी रहा है, जिन्नोंने कभी अपन फिल्मों को खूब हसाया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्मों को मज़िदार और चटपटा बनाने वाले ये बाल कलाकार बीते इन सालों में आज काफी बड़े हो गए हैं, और इतने अलग दिखाई देते हैं कि शायद आप इने पहली नजर में पहचान भी नहीं पा इस बात की चलिए वीडियो शिडू करते हैं इसके साथ साथ ही अकसर अपनी सेंशल फोटोस के लिए भी सुर्खियों में बनी रहती हैं, जिनने देखकर पहचान पाना काफी मुश्किल लगता है कि ये वही छोटी भारती है बता दें कि फिलहाल ये शादी के बंधन में नहीं बंदी हैं और अपनी फैमिली के साथ मुंबई में रह रही हैं। नोने दंगल फिल्म से अपने अभिनेक करियर में दोबारा वापसी कर ली है और अब अपने नेक्स्ट प्रोजेक्ट भूत पुलिस में बिजी हैं। अलग, डैशिंग, स्मार्ट और होट दिखाई देते हैं जैसे कि आप इन तस्वीरों में साब देख रहे हैं। नमर दीन, मालविकार राज अपने पढ़ाई पूरी करने के बाद दोबारा सिफ फिल्मों में डेब्यू करने की तयारी में हैं। और खबरे हैं कि ये जल्द ही अपने नेक्स्ट प्रजेक्ट में बदोर लीड अक्ट्रिस नजराएंगी। नमर चार परजान दस्तूर और चार्मिंग नजर आते हैं जैसा कि आप इनकी इन तस्वीरों में भी साफ देख सकते हैं। आपको बता दे कि ये अपनी लॉंग टाइम गर्फरेंड डेलना श्रॉफ के साथ इंगेजमेंट कर चुके हैं और जल्द ही उनके साथ शादी रचाने वाले हैं। साथ ही इन्होंने दوبारा से अपने करियर की शिर्वात भी कर ली है लेकिन आप ये बताओर आक्टर नहीं बताओर डिरेक्टर और राइटर काम करते हैं जो असिस्टन डिरेक्टर के तौर पर स्टूडेंट ओफ द इयर फिल्म में भी काम कर चुके हैं। जोया अफ्रोज जी हाँ जोया अफ्रोज वही चाइल्ड आटिस्ट है जिने आपने भाई जान की आदगार फिल्म हम साथ साथ है में आनंद और संगीता की छोटी बेटी राधिका ककरदार निभाते हुए देखा था जिनकी मासूमियत और क्यूटनेस की तारीफे करते जिनके ड्रेसिंग सेंस से लेकर हैर स्टाइल में काफी जादा बदलाव आ गया है और इसे के चलते आज ही अपनी इस होटनेस के लिए अकसर चर्चाओ का विशह बनी रहती हैं वहीं बता दे कि ये पहले की तरह आज भी सिंगल हैं और मुंबई में अपनी फैमिली के ये साल 2014 में फिल्म दए एक्सपोज से एक बार फिर अपने करियर की शिर्वात कर चुकी हैं और जल्दी कबार दा कॉइन फिल्म में दखाई देने वाली हैं तो दोस्तों इन चुनिंदा नन्हे कलाकारों में से किस कलाकार की मासूमियत ने आपको अपना दीवाना बना द